Hey guys welcome back to my channel. कैसे हो आप सब लोग? I hope guys आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे। सो फ्रेंड्स आज आप लोगों के साथ मैं शेयर करूंगी कि अपने ब्यूटी ब्लेंडर्स और ब्रश को कैसे clean करते हैं। फ्रेंड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इनको clean करना। ये हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा एक्ने की प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं, अलग अलग प्रॉब्लम्स क्रिएट कर देते हैं, एलर्जी वगैरह होने लग जाती है हमारे फेस पे। पहले मुझे भी नहीं पता था, बट मेरे फेस पे मुझे एक्ने की प्रॉब्लम्स होने लग गई जब जाके मुझे पता लगा कि इनको clean करना कितना ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है और इसको कैसे clean करना है मुझे भी नहीं आता था। बट मैंने जब धीरे धीरे थोड़ी बहुत वीडियोस वगैरह देखी तो उसमें काफ़ी तरीक़ों से दिखाया, बट मैंने कुछ अपने टिप्स यूज़ किए, कुछ देख के सीखा। सो फ्रेंड्स फाइनली जब मैंने इनको यू मतलब वॉश करा तो ये बहुत अच्छे से clean हो गए थे। और आजकल बहुत ज़्यादा वायरल हैक चल रहा है माइक्रोवेव में इनको clean करने का, बट हर किसी के घर में माइक्रोवेव नहीं होता है, तो मैंने बहुत simple सा देख निकाला है तरीका। सो हम इसको कैसे वॉश करेंगे देख लेते हैं। एक बॉल में आपको गुनगुना पानी ले लेना है, नॉर्मल, ज़्यादा गर्म भी ना हो ज़्यादा ठंडा भी ना हो। उसके अंदर कोई भी अपना फेवरेट शैम्पू डाल दीजिए और थोड़ा सा सैनिटाइज़र डाल दीजिए और दोनों को अच्छे से मिक्स कर दीजिए। एक अच्छा सा ये सोप बन जाएगा आपके लिए, लिक्विड वाला सोप। उसके बाद आप अपने सारे ब्रश वगैरह को, ब्यूटी ब्लेंडर्स को इसको डाल दीजिए अच्छे से पानी के अंदर और थोड़ा थोड़ा इनको मसाज कीजिए। देख सकते हो मैं कैसे इनको मसाज कर रही हूँ। सो इनको थोड़ा थोड़ा आपको मसाज करना है, ठीक है। और उसके बाद क्या करना है, आपको पाँच मिनट के लिए मसाज करना है और उसके बाद इसको पंद्रह मिनट के लिए ऐसे ही पानी में छोड़ देना है, कुछ नहीं करना है फ्रेंड्स। ये जितनी भी डस्ट वगैरह होगी, फाउंडेशन लगा होगा, कुछ भी इसके अंदर डस्ट होगी, फाउंडेशन होगा, कुछ भी वो निकल जाएगा। और उसके बाद देख सकते हो पानी कितना ज़्यादा गंदा हो चुका है। और अपने ब्रश को पानी के नीचे की साइड ऐसे डिप डिप करके साफ़ कीजिए ताकि जितना भी उसके अंदर कोई भी प्रॉब्लम्स होती है, कुछ भी होता है तो वो निकल जाता है। और उसके बाद दोबारा आप थोड़े थोड़े beauty blender को मसाज कीजिए ताकि अच्छे से आपका फाउंडेशन निकल जाए। बहुत ज़्यादा अच्छे से आपको इन सबको clean करना है ताकि आपके फेस पे कोई भी प्रॉब्लम्स क्रिएट ना करे। और इनको बहुत ज़्यादा clean करना ज़रूरी है। अगर आप बहुत ज़्यादा डेली बेस पे मेकअप यूज़ करते हो तो फ्रेंड्स इसको वीक में clean कीजिए, वरना फिफ्टीन और वन मंथ में तो clean कीजिए। ये मैंने मसाजर मंगाया था, एक बॉडी मसाजर, तो ये उसके साथ मिला था एक टूल। तो देख सकते हो कितनी आसानी से ब्रश clean हो रहे हैं ये। अगर आपके पास ऐसा मसाजर नहीं है तो you don't worry, एक साइड में पड़ी आप टोकरी देख रहे हो फ्रेंड्स ग्रीन कलर की, तो आप देख सकते हो ऐसे रब करके आपको अपने beauty blender brush वगैरह clean कर लें, बहुत अच्छे से clean हो जाएंगे ये। फिर अच्छे से इनको निचोड़ के उसी टोकरी में आपको रख लेना है, जो ग्रीन वाली टोकरी है। फिर इनको नॉर्मल पानी से हम वॉश करेंगे फ्रेंड्स, और इसको चार से पाँच बार वॉश करना है आपको बहुत ज़्यादा अच्छे से। इसलिए मैंने यहाँ पर ही नॉर्मल पानी है ये, इसलिए मैंने यहाँ पर ही किचन में ही वॉश कर लिया है, क्योंकि मैं टेबल पे कितनी बार पानी वो करके वॉश करती हूँ तो यहाँ पर बहुत अच्छे से आपको चार पाँच बार अच्छे से वॉश कर लेना है। और उसके बाद अपने beauty blender को एक बारी फिर आपको नॉर्मल पानी में और थोड़ा सा डिटोल लेना है और थोड़ा सा सैनिटाइज़र लेना है, ताकि वो जितनी भी बैक्टीरिया वगैरह होंगे तो वो सारे निकल जाएँगे आपके beauty blender से और ब्रश वगैरह से। <laughs> एक ही मेरे पास नया beauty blender है जो मैंने अमेज़न से मंगाया था फ्रेंड्स। सो इसको भी मैं पानी में डाल रही हूँ क्योंकि जब भी कभी हम कोई नई चीज़ लेते हैं, कपड़े हो या कुछ भी हो, हमें हमेशा वॉश करके ही पहनना चाहिए। और अच्छे और बहुत ज़्यादा यूनिक beauty blender की खासियत क्या है फ्रेंड्स कि जितना आप इसे पानी में डिप करोगे ये उतना ही बड़ा साइज़ हो जाएगा इसका। सो मैं यहाँ पर देख सकती हूँ, आप डाल रही हूँ सारे ब्रशेस वगैरह को, beauty blender को, इनको अच्छे से थोड़ी थोड़ी सी मसाज करूँगी अब मैं। सॉरी गाइस, थोड़ी मेरी सांस फूल रही है आ, क्योंकि मेरी थोड़ी तबीयत ठीक नहीं है। और फ्रेंड्स दोबारा से देख सकते हो डिटोल के पानी से निकाल के मैं इनको दोबारा से एक बारी अच्छे से वॉश कर लूँगी नॉर्मल पानी में। और यहाँ पर हम सिंक में मैं धोऊंगी क्योंकि बहुत ज़्यादा अच्छे से कई बारी हमें पानी चाहिए होता है। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब मेरे चैनल को ज़रूर करना ऐसी ब्यूटी टिप्स देखने के लिए। देख सकते हो मैंने इसको टोकरी में अब छत पे सुखा दिया है और देख सकते हो ये कितने ज़्यादा clean हो गए हैं। देख रहे हो आप ब्रश कितना ज़्यादा शाइन कर रहे हैं और ये कितने ज़्यादा डर्टी और गंदे थे। सो देख सकते हो ये वाला भी कितना clean हो गया है, सारे ब्रश मेरे clean हो गए हैं।